बेंगलुरु और चेन्नई का पहला महामुकाबला शुरू होने से एक दिन पहले ही दोनों ही टीमों के कप्तानों ने घोषित करी है अपनी अपनी खतरनाक प्लेइंग इलेवन। जी हां दोस्तों, दोनों ही टीमों के कप्तानों ने अपनी अपनी पहली जीत के लिए घोषित करी है आईपीएल इतिहास की सबसे स्ट्रॉन्ग प्लेइंग इलेवन। देखा जाए तो आज का वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सो प्लीज यार वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक देखना। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार और हमारे चैनल Cricket Galaxy में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आरसीबी और सीएसके का मैच कब, कहां और कितने बजे से शुरू होगा, और इसी के साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं दोनों ही टीमों की फाइनल प्लेइंग इलेवन, क्योंकि दोनों ही टीमों के कप्तानों ने अपनी अपनी खतरनाक प्लेइंग इलेवन की कर दी है ऐलान। तो ऐसे में चेन्नई और बेंगलुरु बीच आईपीएल का पहला महामुकाबला चेन्नई के चेपॉक में कल शाम आठ बजे से खेला जाएगा। तो दोस्तों, दोनों ही टीमों की कंफर्म प्लेइंग इलेवन बताने से पहले आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सबने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दो, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक नहीं करे हो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक कर दो। तो चलिए दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग की फाइनल प्लेइंग इलेवन बताने से पहले मैं आपको रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की कंफर्म प्लेइंग इलेवन बता देता हूं। तो ऐसे में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से पारी का आगाज करते हुए नजर आने वाले हैं नंबर एक पर विराट कोहली। जी हाँ दोस्तों, आईपीएल इतिहास में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड विराट कोहली के ही नाम है, क्योंकि विराट कोहली आईपीएल में काफी शानदार लय में क्लास लगाने के लिए जाने जाते हैं और सबसे ज्यादा सेंचुरी भी लगाए हैं। विराट कोहली के साथ नंबर दो पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं फैफ डुप्लेसिस, और देखा जाए तो विराट कोहली के साथ फैफ डुप्लेसिस काफी शानदार लय में साझेदारी बनाते हैं और I hope कि IPL 2024 में भी शानदार लय में बल्लेबाजी करेंगे। ऐसे ही नंबर तीन पर खेलने वाले हैं बैटिंग ऑलराउंडर कैमरन ग्रीन। जी हाँ दोस्तों, कैमरन ग्रीन भी काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं और जरूरत के समय में फास्ट गेंदबाजी भी कर लेते हैं। पिछले साल मुंबई इंडियन की तरफ से कैमरन ग्रीन बहुत ही शानदार प्रदर्शन किए थे और I hope कि आरसीबी के लिए भी अच्छा खेलेंगे। ऐसे ही नंबर चार पर खेलने वाले हैं यंग बैट्समैन रजत पाटीदार। जी हाँ दोस्तों, रजत पाटीदार भी काफी शानदार लय में क्लास लगाने के लिए जाने जाते हैं। आरसीबी फ्रेंचाइजी की तरफ से सेंचुरी भी लगा चुके हैं और I hope कि चेन्नई के खिलाफ भी शानदार लय में बल्लेबाजी करेंगे। नंबर पांच पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं बैटिंग ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल। जी हाँ दोस्तों, ग्लेन मैक्सवेल भी काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं, खास करके चौके छक्कों की बारिश कर देते हैं और जरूरत के समय में स्पिन गेंदबाजी भी करके देते हैं। ऐसे ही नंबर छह पर खेलने वाले हैं wicket keeper batsman Dinesh Karthik. जी हाँ दोस्तों, आरसीबी की तरफ से फिनिशर का भूमिका निभाते हुए नजर आने वाले हैं दिनेश कार्तिक और I hope कि इस साल दिनेश कार्तिक अच्छा प्रदर्शन करेंगे। नंबर सात पर खेलने वाले हैं बॉलिंग ऑलराउंडर माहीपाल लोमरोर। जी हां दोस्तों, माहीपाल लोमरोर स्पिन गेंदबाजी करते हैं और जरूरत के समय में ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। लेकिन अब ऐसे में देखने लायक होगा कि चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ माहीपाल लोमरोर किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। ऐसे ही नंबर आठ पर खेलने वाले हैं विजय कुमार विशाख। जी हां दोस्तों, हर्षल पटेल के जाने के बाद आरसीबी की तरफ से तेज गेंदबाजी करते हुए नजर आने वाले हैं विजय कुमार विशाख और I hope कि चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ विजय कुमार विशाख शानदार लय में गेंदबाजी भी करेंगे। नंबर नाइन पर खेलने वाले हैं इंग्लैंड के left arm pacer Reece Topley. जी हां दोस्तों, रीसे टॉपली भी काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हैं। खास करके देखा जाए तो रीसे टॉपली पावर प्ले में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। ऐसे ही नंबर दस पर खेलने वाले हैं कर्ण शर्मा। जी हां दोस्तों, कर्ण शर्मा एक अनुभवी स्पिनर है जो कि टीम इंडिया के लिए खेल चुके हैं और I hope कि चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ भी शानदार प्रदर्शन करेंगे। और फाइनली नंबर ग्यारह पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं मोहम्मद सिराज। खास करके देखा जाए तो मोहम्मद सिराज पावर प्ले में वेरिएशन डालते हैं और स्विंग कराते हुए विकेट चटकाने के लिए जाने जाते हैं। लेकिन दोस्तों अब ऐसे में देखने लायक होगा कि चेन्नई सुपर किंग जैसी बड़ी फ्रेंचाइजी के खिलाफ मोहम्मद सिराज किस तरह से गेंदबाजी करते हैं। बात करें इंपैक्ट प्लेयर की तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं wicket keeper batsman Anuj Rawat. तो दोस्तों ये रहा आरसीबी टीम की फाइनल प्लेइंग इलेवन। तो ये प्लेइंग इलेवन आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं चेन्नई सुपर किंग की कंफर्म प्लेइंग इलेवन को लेकर। तो चेन्नई सुपर किंग की तरफ से पारी का आगाज करते हुए नजर आने वाले हैं नंबर एक पर ऋतुराज गायकवाड़। जी हाँ दोस्तों, ऋतुराज गायकवाड़ आते ही पावर प्ले में काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं और चेन्नई सुपर किंग के लिए शानदार लय में शुरुआत करते हैं। ऋतुराज गायकवाड़ के साथ नंबर दो पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं राचिन रविंद्र। जी हाँ दोस्तों, डेवन कॉनवे आईपीएल 2024 से बाहर हो चुके हैं, तो अब ऐसे में ओपन करते हुए नजर आने वाले हैं राचिन रविंद्र। ऐसे ही नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं अनुभवी बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे। जी हाँ दोस्तों, पिछले साल आईपीएल में अजिंक्य रहाणे काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करे थे और I hope कि इस साल भी शानदार लय में बल्लेबाजी करेंगे। नंबर चार पर खेलने वाले हैं hard hitter batsman Shivam Dube. जी हाँ दोस्तों, शिवम दुबे काफी लंबे लंबे छक्का लगाने के लिए जाने जाते हैं और जरूरत के समय में फास्ट गेंदबाजी भी कर लेते हैं। ऐसे ही नंबर पांच पर खेलने वाले हैं डेरिल मिचेल। जी हाँ दोस्तों, RCB के खिलाफ मोइन अली को मौका नहीं दिया जाएगा, डेरी मिचल खेलते हुए नजर आने वाले हैं। और देखा जाए तो डेरी मिचल फास्ट गेंदबाजी भी कर लेते हैं और जरूरत के समय में ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी। ऐसे ही नंबर छह पर खेलने वाले हैं बैटिंग ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा। जी हाँ दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग की तरफ से जडेजा भी काफी शानदार लय में स्पिन गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाते हैं और जरूरत के समय में ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी करते हैं। ऐसे ही नंबर सात पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं wicket keeper batsman Mahendra Singh Dhoni. जी हाँ दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल के सबसे बड़ा फिनिशर के रूप में जाने जाते हैं और महेंद्र सिंह धोनी इस साल भी सीएसके की तरफ से फिनिशर का भूमिका निभाते हुए भी देखने को मिलेंगे। नंबर आठ पर खेलने वाले हैं बॉलिंग ऑलराउंडर शार्दुल ठाकुर। जी हाँ दोस्तों, शार्दुल ठाकुर फास्ट गेंदबाजी के साथ साथ थोड़ा बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि IPL 2024 में शार्दुल ठाकुर किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। नंबर नाइन पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं दीपक चाहर। जी हाँ दोस्तों, दीपक चाहर पावर प्ले में काफी शानदार लय में स्विंग कराते हुए विकेट चटकाने के लिए जाने जाते हैं और I hope की आरसीबी के खिलाफ दीपक चाहर शानदार प्रदर्शन भी करेंगे। नंबर दस पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं तेज गेंदबाज मथीसा पथिराना। जी हाँ दोस्तों, खास करके देखा जाए तो डेथ ओवर में मथीसा पथिराना यॉर्कर डालने के लिए जाने जाते हैं और विकेट भी चटकाते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि आरसीबी के खिलाफ मथीसा पथिराना कितना विकेट चटका पाते हैं। और फाइनली नंबर ग्यारह पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं महेश तीक्षणा। जी हाँ दोस्तों, महेश तीक्षणा भी स्पिन गेंदबाजी करते हैं और विकेट भी चटकाते हैं। हालांकि देखा जाए तो महेश तीक्षणा कुछ खास फील्डिंग नहीं कर पाते हैं, लेकिन दोस्तों विकेट चटकाने के लिए जाने जाते हैं। बात करें इंपैक्ट प्लेयर की तो चेन्नई सुपर किंग की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं समीर रिजवी। जी हाँ दोस्तों, समीर रिजवी एक डोमेस्टिक प्लेयर हैं जो कि काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं और फाइनली इस साल IPL 2024 में सीएसके की तरफ से खेलते हुए नजर आने वाले हैं। तो दोस्तों ये रहा IPL 2024 के लिए चेन्नई सुपर किंग की फाइनल प्लेइंग 11। तो ये प्लेइंग 11 आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, आपको क्या लग रहा है कि IPL 2024 का पहला महामुकाबला चेन्नई जीतेगी या फिर आरसीबी? कमेंट सेक्शन में अपना कीमती राय जरूर बताइएगा।